हेलो गाइस, कैसे हो आप? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। गाइस, हमारे बहुत सारे व्यूवर्स की रिक्वेस्ट थी उनके कमेंट से कि सर हमें आंखों से संबंधित कोई एक अच्छे ड्रॉप के बारे में जानकारी दीजिए जो ऐसा ड्रॉप हो जो आंखों के इन्फेक्शन को ठीक कर सके और साथ ही साथ आंखों में पेन वगैरह होता है तो उसको ट्रीट कर सके। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करेंगे। आज की इस वीडियो में हम लेकर आए हैं Mahaflox KT eye drop को। तो इस वीडियो में हम इस आई ड्रॉप के बारे में कंप्लीट समझेंगे, इसके बारे में जानेंगे ये किस तरह की मेडिसिन है, कैसे काम करती है और क्या-क्या इसके फायदे हो जाते हैं, क्या साइड इफेक्ट आ सकते हैं, क्या सेफ्टी टिप्स आपको ध्यान रखना है। तो गाइज, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपके साथ वीडियो में मैं शेयर करने वाला हूं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूं कि कभी भी खुद से दवाई मत लीजिए। अगर आपको जरूरत होती है तब डॉक्टर की सलाह से मेडिसिन लीजिए। और साथ ही दोस्तों, अगर पहली बार वीडियो देख रहे हैं, चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, घंटे के बटन को दबा दीजिए ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलते रहें और आप नई-नई जानकारी पाते रहें। दोस्तों, यहाँ जो आप मेरे हाथ में देख रहे हैं ये Mahaflox KT के नाम से आई ड्रॉप है, रिवाइज फॉर्मूला है। Mahaflox KT इसका ब्रांड नेम हो जाता है। ये एक आई ड्रॉप है और इसके अगर हम साल्ट की बात कर लें तो इसमें Moxifloxacin और Ketorolac यानी दो साल्ट हैं और इनको आई ड्रॉप की फॉर्म में जो है बनाया गया है। गाइस, Moxifloxacin एक बहुत अच्छी एंटीबायोटिक मेडिसिन होती है, इसके बहुत अच्छे रिजल्ट और Mahaflox करके इसका एक सिंपल आई ड्रॉप भी आता है, बट यहाँ हम बात करेंगे Mahaflox KT के बारे में। दोस्तों, इसमें Mahaflox KT का मतलब है कि इसमें Moxifloxacin और Ketorolac दो अलग-अलग साल्ट को डालकर इस मेडिसिन को बनाया है और इसके बहुत सारे फायदे जो है पेशेंट को मिल जाते हैं। तो सबसे पहले इसके फायदे जान लेते हैं। दोस्तों, जो हमारे ऐसे पेशेंट होते हैं जिनकी आंखों में बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है या कंजक्टिवाइटिस की प्रॉब्लम हो जाती है, आंखें लाल हो जाती हैं, आंखें गुलाबी रंग की हो जाती हैं या आंखों में पेन हो जाता है, ये किसी भी रीजन से हो सकता है। पेशेंट को ये अलग-अलग रीजन से ये समस्या आ सकती है, तो इनके ट्रीटमेंट के लिए ये मेडिसिन काफी इफेक्टिव है। दोस्तों, ये आई ड्रॉप बहुत अच्छा है और बहुत अच्छे से अपना वर्क करता है। दोस्तों, ये ट्रीट करता है आंखों में होने वाली खुजली के लिए, आंखों में जलन होती है, आंखों में डिस्कम्फर्ट होता है, आंखों में सूजन आ जाती है, आंखों में पेन लगा रहता है, दर्द होता है और साथ ही आंखों में गुलाबी या लालामी आ जाती है। तो इस तरह की जो समस्याएं आती हैं इनके ट्रीटमेंट के लिए ये काफी इफेक्टिव मेडिसिन है। दोस्तों, इसके साथ ही ये सीजनल एलर्जी के लिए भी बहुत फायदेमंद है। जैसे कि अचानक से कोई बंदा कहीं पर गया, वहाँ इन्वायरमेंट चेंज हुआ या सीजनल एलर्जी हो गई या मौसम चेंज होने की वजह से आंखों में जलन चुभन होने लगती है और साथ ही साथ आंखों में इरिटेशन होने लगता है, तो इस तरह की समस्या के लिए भी काफी फायदेमंद मेडिसिन है।
दोस्तों, इसके साथ ही इसका यूज़ किया जाता है मोतियाबिंद की सर्जरी होने के बाद जब आंखों में सूजन वगैरह लगी रहती है या पेन लग जाता है तो उसके ट्रीटमेंट के लिए भी डॉक्टर के द्वारा ये यूज़ की जाती है। ऑप्थाल्मोलॉजिस्ट की पहली पसंद हो जाती है, काफ़ी पॉपुलर मेडिसिन है। दोस्तों, साथ ही साथ जान लेते हैं कि ये मेडिसिन किस तरह से काम करती है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये दो साल्ट का कॉम्बिनेशन मेडिसिन है। इसमें Moxifloxacin एक बहुत बेहतरीन एंटीबायोटिक है जो कि ट्रीट करता है बैक्टीरिया को। ये बैक्टीरिया को किल करता है, उनको जो है पनपने नहीं देता है, उनको मारकर रोगी को ठीक करने का काम करता है और उस बैक्टीरिया की वजह से आंखों में जो भी इन्फेक्शन होता है या वर्निंग होती है या इचिंग होती है उसको ट्रीट करने का काम करता है, उसको ठीक करता है। साथ ही इसका जो सेकंड सॉल्ट है Ketorolac, इसका काम होता है ये एक non steroidal anti inflammatory drug होता है जिसका काम होता है कि ये पेन को खत्म करता है, स्वेलिंग को कम करता है। यानी आंखों में अगर सूजन हो जाती है, दर्द होता है तो इन दोनों समस्याओं को खत्म करने का काम करता है और साथ ही साथ जो रेडनेस वगैरह हो जाती है उसको भी ठीक करता है। तो इस तरह से ये मेडिसिन के काम करने का तरीका हो जाता है। दोस्तों, डोज की अगर हम बात कर लें कि डोज कितनी लेनी होती है तो ये हमेशा आपके डॉक्टर की सलाह से ली जाती है। आपके जो ऑप्थाल्मोलॉजिस्ट होते हैं या जो आंखों के डॉक्टर होते हैं वो इसकी डोज बताते हैं, उसी हिसाब से आपको लेनी होती है। दोस्तों, ये शेड्यूल एच प्रिस्क्रिप्शन वाली मेडिसिन है तो कभी भी खुद से नहीं लें, अपने डॉक्टर की सलाह से लें। और साथ ही यहाँ इस मेडिसिन का कंपोजिशन आप देख सकते हैं कि इसमें Moxifloxacin 0.5% है और साथ ही Ketorolac इसमें 0.4% है और इसमें benzalkonium chloride as a preservative है ताकि ये मेडिसिन खराब ना हो, इसको सेफ रखने के लिए। स्ट्रिल एक्वेस व्हीकल इसमें क्वांटिटी सफिशियंट है जो कि दवाई की मात्रा को बढ़ा देते हैं, इसको बल्कि कर देते हैं। दोस्तों, इसको साफ सुथरी ठंडी जगह में स्टोर करना है और इसका टेम्परेचर जगह का 30 डिग्री से ज़्यादा ना हो, ऐसी जगह पर आपको मेडिसिन को रखना है। डायरेक्ट सूरज की रोशनी में या धूल धूप से इसको बचाना है। डोज डॉक्टर की सलाह से लेनी है, बच्चों की पहुंच से दूर रखना है। साथ ही आपको इस मेडिसिन को यूज करने से पहले आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप इस तरह की मेडिसिन लाते हैं, इसको ओपन करने के लिए आप किसी नुकीली चीज का यूज ना करें। दोस्तों, अगर आप नुकीली चीज का यूज करते हैं तब ये मेडिसिन कंटामिनेट हो जाती है। इसको यूज करने के लिए कंपनी ने इस कैप के अंदर एक स्पाइक दे रखा है, एक कांटा जैसा आपको दिख रहा होगा, और जब आप इसको एंटी क्लॉकवाइज थोड़ा हार्ड करके यानी फोर्स से घुमाते हैं तब ये कांटा देखिए इसमें एक छेद कर देता है ऑटोमेटिक, और फिर इसमें आपको कोई अलग से सुई या नुकीली चीज से छेद करने की आवश्यकता नहीं होती है। फिर इसके बाद जनरली आप इसको यूज कर सकते हैं। देखिए इसमें स्पाइक ने छेद कर दिया है, अब इसमें से आप आसानी से जो मेडिसिन है उसको डिस्पेंस कर सकते हैं, इसको निकाल सकते हैं। दोस्तों, यूज करने से पहले जो पेशेंट है उसको सही पोजीशन में लिटाकर अपने हाथों को अच्छी तरह से वॉश कर ले और फिर आपको इस मेडिसिन की बताई हुई डोज यानी जितनी डॉक्टर डोज बताते हैं एक से दो बूंद दिन में एक से दो बार तक यूज करनी होती है। तो डोज डॉक्टर की सलाह से होगी, क्योंकि पेशेंट की कंडीशन को डायग्नोज करने के बाद ही डॉक्टर जो है मेडिसिन को एडवाइस करते हैं। दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि ये सॉल्यूशन खोलने के बाद, जैसा कि मैंने अभी इसको खोल लिया है, इसको ओपन करने के बाद एक महीना के अंदर यानी फोर वीक के अंदर आपको यूज कर लेना चाहिए। फोर वीक के अंदर अंदर आपको ये मेडिसिन खत्म कर लेनी है। अगर आप ठीक हो जाते हैं तब आप इसको फेंक सकते हैं, अदरवाइज आपको फुल ये मेडिसिन को खत्म करना होता है। चार हफ्ते से ज़्यादा रखी हुई मेडिसिन यूज ना करें, ये खराब हो जाती है और आंखों में नुकसान कर सकती है। दोस्तों यहाँ इस मेडिसिन का लाइसेंस नंबर वगैरह हो जाता है और ये बाकी के सेफ्टी टिप्स हो जाते हैं। इंजेक्शन के लिए नहीं है, बाहरी यूज के लिए है, आंखों में यूज के लिए है। साथ ही दोस्तों आपको अगर किसी तरह का इस मेडिसिन को यूज करने के बाद आंखों में इरिटेशन या डिस्कम्फर्ट लगा रहता है या ब्लर लगातार बना रहता है तो तुरंत इस मेडिसिन को रोक दें। ये इस तरह से साइड इफेक्ट इस मेडिसिन के किसी पेशेंट में आ सकते हैं। दोस्तों साथ ही जान लेते हैं इसका एमआरपी। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये 141 यानी एक सौ इकतालीस रुपए में सभी करों के साथ में मिल जाती है। और साथ ही इसका यहाँ मैन्युफैक्चरिंग और एक्सपायरी डेट आप देख सकते हैं दस दो हज़ार बाईस तक इसकी एक्सपायरी है। तो अब से लगभग एक साल तक इस मेडिसिन को यूज किया जा सकता है, लेकिन ओपन करने के बाद एक महीने के अंदर ही यूज कर लेना चाहिए। तो गाइज ये इस Mahaflox KT के बारे में एक जानकारी वीडियो था। मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो आप इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे के बटन को दबा दें दोस्तों, ताकि आने वाले टाइम में भी आपको ऐसी जानकारी मिलती रहे, आप इस जानकारी से फायदा उठाते रहें। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही है। वीडियो खत्म करने से पहले एक बार आपसे फिर रिक्वेस्ट करता हूं, कभी भी खुद से दवाई मत लीजिए, नुकसान दे सकती है। हमेशा डॉक्टर की सलाह से ही मेडिसिन लीजिए। तो मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक सेफ रहिए, अपना ख्याल रखिए। Thanks for watching this video. Good bye, जय हिंद।